हेलो दोस्तों, welcome to इलेक्ट्रॉनिक स्टडी YouTube channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके जो आपकी आगामी परीक्षा है शिक्षक भर्ती की, उसके लिए कंप्यूटर का कोर्स जो है वो आपका इस समय मैं कंप्लीट करवा रहा हूँ। ऐसे में दो Videos आपके कंप्यूटर के आ चुके हैं। ये हमारा सत्ताईसवां लेक्चर है SuperTET को लेकर के जब हम बात करेंगे, प्लेलिस्ट आप ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर बात कर लेते हैं, सबसे पहला सवाल आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि आधुनिक कंप्यूटर के जनक किनको कहा गया है, तो वो है चार्ल्स बैबेज। दूसरा सवाल है, कपड़े बुनने के लोम का आविष्कारक जो है वो कौन माने जाते हैं, तो जोसेफ जैकार्ड करके हैं, जिन्हें कपड़े बुनने के लोम का आविष्कारक जो है वो माना जाता है। प्रथम गणना करने वाला यंत्र कौन सा था, सबसे स्टार्टिंग की जब आप बात करते हो वो अबेकस नाम उसमें देखने को मिलता है। माइक्रो प्रोसेसर में प्रयुक्त तकनीकी कौन सी होती है, अगर हम माइक्रो प्रोसेसर्स की बात करते हैं तो very large scale integrated circuit, पहले आपका एलएसआई करके आता था तो लार्ज स्केल इंटीग्रेटेड करके होता था, अभी very large scale integrated circuits करके उन्हें कह दिया जाता है। पांचवें है ब्लेज पास्कल की रीडिंग मशीन, पास्कल लाइन जो है ऐसे में ये आपकी एडिंग मशीन है, माफ़ी चाहेंगे, उनकी जो एडिंग मशीन है वो पास्कल लाइन करके कही जाती थी। आपसे पूछा जा सकता है सीधा सीधा कि ब्लेज पास्कल की एडिंग मशीन जो है, ऐड करने वाली जो मशीन होती थी उसका क्या नाम है। सिक्स नंबर में बोला है इन्होंने, यहाँ पर कहते हैं कि आईसी यानी कि इंटीग्रेटेड सर्किट का प्रयोग तृतीय पीढ़ी के कंप्यूटरों यानी संगणक या अभिकलक या परिकलक, कंप्यूटर को हिंदी में अभी आप ये संगणक भी कह देते हो, अभिकलक और परिकलक भी कह देते हो। तो तृतीय पीढ़ी के कंप्यूटर्स में जो है आईसी चिप का प्रयोग होने लगा और ये जो पीढ़ी के कंप्यूटर थे 1964 से 75 के ड्यूरेशन में थे। सातवें में लिखा है निर्देशों का समूह जो है वो प्रोग्राम कहलाता है, यानी कि set of instructions is called program. ये चीज़ यहाँ से ध्यान रखिएगा। जो आपके प्रोसेस्ड डेटा होते हैं, मतलब डेटा आफ्टर प्रोसेसिंग, जो डेटा है वो प्रोसेस होने के बाद इंफॉर्मेशन बन रहा होता है, ठीक है। तो यहाँ ये आपका सीपीयू हो गया, इससे क्या निकला आपका इंफॉर्मेशन निकला, उसे भी आप ध्यान रखिएगा। सही निर्णय लेने हेतु सही आंकड़े, सही गणना, सही सूचना की ज़रूरत होती है। अगर आप चाहते हैं कि एक करेक्ट डिसीजन या करेक्ट आउटपुट आपको मिले तो आपका जो डेटा है वो करेक्ट होना ज़रूरी है, उसकी कैलकुलेशन होना बहुत ज़रूरी है, मतलब सही कैलकुलेशन होना, और उसके बाद उसमें करेक्ट इन्फॉर्मेशन भी होनी चाहिए, तब आपको जो आप चाहते हैं वह एक डिसीजन के रूप में करेक्ट तरीके से मिलेगा। बाइनरी कोड सीधा सीधा पूछा जाता है कि बाइनरी कोड, कोड का जो आपका बेस है वो कितना होता है, तो इसका बेस जो है वो दो होता है, यहाँ पर नहीं लिखा है लेकिन जान लीजिए। और इसे दो में एक होता है ज़ीरो जिसे हम ऑफ बोल देते हैं, और एक होता है वन जिसे हम ऑन बोल देते हैं। आपका जो स्विच होता है जिस पर आप प्लस माइनस जब आप लाइट जला रहे होते हो, पंखा चला रहे होते हो, जो भी है, तो उसमें एक वन के लिए जो होता है जब आप ऑन करते हो तो वन, जब ऑफ करोगे तो ज़ीरो हो जाएगा। टेन है यहाँ पे, एक बाइट में आठ बिट होते हैं, वहीं एक एमबी में अगर आप बात करते हो तो one zero two four kilobytes आपको देखने को मिलेंगे। आगे चलते हैं, कुछ और क्वेश्चंस के बारे में बात कर लेते हैं। ग्यारह नंबर में आप देख पा रहे होंगे रोम के बारे में है। रोम का फुल फॉर्म होता है रीड ओनली मेमोरी। वहीं रैम के फुल फॉर्म को लेकर के आप बात करोगे तो रैंडम एक्सेस मेमोरी। सीधा सीधा प्राइमरी और द्वितीयक मेमोरी के एग्जाम्पल्स में ये पूछ लिए जाते हैं। आगे कहते हैं बारह नंबर में कि स्थायी स्मृति यानी कि जो परमानेंट मेमोरी है रोम, जबकि अस्थायी स्मृति जो है वो रैम होती है। एक होता है आपका ऐसी टेम्परेरी मेमोरी कि आप जब तक कंप्यूटर चल रहा है आपका तब तक उसमें मेमोरी में जो भी चीज़ें स्टोर्ड है, लाइट गई तो उसमें मेमोरी में जो भी चीज़ें होती हैं वह आपकी ख़त्म हो जाती है, इरेज हो जाती हैं। तो ऐसी चीज़ों को जो है हम परमानेंट जो ना हो उन्हें हम रैम कहते हैं, जबकि जो परमानेंट होंगे उन्हें हम रोम कह देते हैं, रीड ओनली मेमोरी कह देते हैं। तेरह नंबर में हाइब्रिड कंप्यूटर में एनालॉग और डिजिटल कंप्यूटर में दोनों गुण पाए जाते हैं, ध्यान रखिएगा। जब आप एक हाइब्रिड कंप्यूटर की बात करते हो तो उसमें एनालॉग कंप्यूटर ध्यान दीजिएगा और एक डिजिटल। एनालॉग आपका कुछ इस तरीके से जो चल रहे होते हैं और डिजिटल में क्या होता है जो जीरो वन के फॉर्म में आप बात कर रहे होते हो। तो डिजिटल का मतलब ही है जीरो वन। आपका जो कंप्यूटर है वह भी केवल यही भाषा समझता है। कौन सी भाषा? जीरो और वन की भाषा। आप अपना नाम अगर महेश लिखते हो, मैं अपना नाम महेश लिखता हूँ, तो महेश को किस तरीके से वो एक हेक्साडेसिमल को कैसे वो डेसिमल में चेंज कर रहा है, डेसिमल को कैसे वो बाइनरी में चेंज कर रहा है, फिर वो वाची जो भी बातें होती है, जो भी टेक्स्ट है, जो भी वर्ड है, उसे वो रीड करता है। आगे है इसमें बिखरे हुए आंकड़ों को अंकीय रूप में एकत्र करके उन पर क्रिया करने वाले कंप्यूटर जो है वो क्या कहलाते हैं? तो ऐसे ऐसे जो है उनको हम डिजिटल कंप्यूटर्स बोलते हैं। ये चीज़ यहाँ से ध्यान रखिएगा। आगे है सबसे अधिक प्रयोक्ता वाले कंप्यूटर सुपर कंप्यूटर कहलाते हैं। प्रयोक्ता मतलब जो हैवी यूसेज के होते हैं, काफ़ी बड़े बड़े गणनाओं में जो है इन सुपर कंप्यूटर्स को हम प्रयोग में लेकर के आते हैं, वही बात यहाँ पर बताई गई है। सोलह नंबर में कहा है कि शिक्षा में कंप्यूटर का प्रयोग परीक्षा परिणाम घोषणा में, विद्यार्थियों को पढ़ाने में, शिक्षा प्रशासन में आदि में किया जाता है। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, आप जब एजुकेशन की फील्ड में देखते हो तो यही यहाँ पर बताया गया है कि, कि कहाँ कहाँ पर हम कंप्यूटर का यूज़ कर रहे होते हैं। आगे है माउस है, कीबोर्ड है, लाइट पेन है, ये सारी इनपुट डिवाइसेस होती हैं आपकी, आप समझ रहे हो, जिससे यहाँ पर डेटा या इंफॉर्मेशन का इनपुट लिया जाता है और आफ्टर प्रोसेसिंग एक आउटपुट के रूप में हमें चीज़ें देखने को मिलती हैं। जैसे यहाँ पर स्पीकर है, प्रिंटर है, ये सभी के सभी आपके आउटपुट के रूप में, या मॉनिटर है आपका जो स्क्रीन आपको दिख दिख रही होती है, ये सभी के सभी आउटपुट डिवाइसेस में कंसीडर होते हैं। इनपुट डिवाइसेस में कुछ और डिवाइसेस के नाम लिखे हैं, जैसे माउस है, कीबोर्ड है, लाइट पेन है, आपका स्कैनर है, ये सारे किस में आते हैं? इनपुट डिवाइसेस में। कंप्यूटर का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो कंप्यूटर का शाब्दिक अर्थ आपका जो है वो संगणक होता है। इसे हम परिकलक, इसे हम अभिकलक भी कहते हैं, जो कि अभी मैं बता चुका हूँ, वो चीज़ आप यहाँ से ध्यान रखिएगा।
आगे चलते हैं, इसमें कहा है विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम में जी यू आई व सी यू आई दोनों गुण होते हैं। जी यू आई क्या है? ये होता है ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस। वहीं सी यू आई ये होता है आपका कमांड यूज़र इंटरफेस करके बोलते हो। तो जब आप एक विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करते हो, लोग कहते हैं मेरे में विंडोज़ सेवन है, कोई कहता है मेरे में विंडोज़ टेन है, ऐसे करके आप समझ रहे हैं। तो यहाँ पर क्या है कि ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस जो है वह वहाँ पर क्या होता है, काम कर रहा होता है, और साथ में कमांड यूज़र इंटरफेस भी। आगे चलते हैं, ट्वेंटी फर्स्ट में आपका जो क्वेश्चन है लिखा हुआ है कि जो लैन है लोकल एरिया नेटवर्क की जब आप बात करते हो, इसका क्षेत्र विस्तार सबसे कम होता है। एक ऑफिस में या कोई आप जब एक बिल्डिंग देखते हो या फिर आप ये कह लो कोई एक जैसे कॉलेज हुआ, कॉलेज में जो अलग-अलग डिपार्टमेंट्स हैं उनमें जो कंप्यूटर्स होते हैं वो आपस में कनेक्टेड होते हैं एक लाइन के द्वारा ही, जिसे हम लोकल एरिया नेटवर्क कहते हैं। ठीक है, लगभग इनकी जो डिस्टेंस होती है लगभग एक किलोमीटर तक माना जाता है कि इनका जो कनेक्शन है वो एक किलोमीटर तक कवर कर रहा होता है। बाईस नंबर में कहा है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग मुख्यतः संचार के क्षेत्र में पाई जाती है। आप ये देखोगे कि कम्युनिकेशन में किस तरीके से वीडियो कम्युनिकेशन के थ्रू क्या कर रहे होते हैं, हम बात कर रहे होते हैं। जैसे जूम एप्लीकेशन है, इस समय आपके पढ़ाई में आपने ज़रूर यूज़ किया होगा या आपके घर में जो बच्चे हैं उन्होंने बच्चों ने यूज़ किया होगा। आगे चलते हैं, इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम के भाग कौन-कौन से हैं, कौन-कौन से पार्ट जो है वो ऑपरेटिंग सिस्टम में हमें देखने को मिलते हैं। तो इनमें ये कहा गया है कि जो बायोस है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, जिन्हें हम बायोस कह देते हैं, एक लिंकर होता है, बूट लोडर करके लिखा है यहाँ पर इन्होंने, जबकि ऑपरेटिंग सिस्टम का आ, कहते हैं, जबकि ओएस का भाग सुपरवाइज़र नहीं है। यहाँ पर क्या होता है, आपसे दे देगा कि इनमें से कौन सा पार्ट जो है वो ऑपरेटिंग सिस्टम का नहीं है। सुपरवाइज़र उसका पार्ट नहीं है, जबकि बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम जिसे बायोस बोलते हैं हम, एक लिंकर होता है, एक बूट लोडर होता है, ये सारे के सारे एक ऑपरेटिंग सिस्टम के ही पार्ट होते हैं जो कि क्या कर रहे होते हैं, पूरे कंप्यूटर सिस्टम को ऑपरेट कर रहे होते हैं, पूरे आपका जो भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है उसे रन करवा रहे होते हैं। आगे बात कर लेते हैं, इसमें कंप्यूटर शब्द का अंग्रेजी के कंप्यूट से बना है यहाँ पर, जिसका अर्थ है गणना करना, ये भी आपको पता होना चाहिए, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था। 25 में कहते हैं ओएस का मुख्य उद्देश्य कंप्यूटर सिस्टम के उपयोग को सरल बनाना होता है। जब भी आप एक ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करते हो तो उसका ऑब्जेक्टिव क्या है कि किस तरीके से हम एक कंप्यूटर सिस्टम को बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं यूज़ करने लायक, ठीक है, जो यूज़र फ्रेंडली हो, आराम से जो प्रयोग करता है उसे वह प्रयोग में ला सके। कहते हैं लिनक्स करके बोला है इन्होंने। लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम एक मल्टी यूज़र और मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम है। लाइनक्स बोलते हैं इसे या लिनक्स करके बोल देते हैं आप, इसके इसको, इसको आप ऐसे लिखते हो लाइनक्स करके या लिनक्स करके बोल देते हो। तो मल्टी यूज़र है आपका और मल्टीटास्किंग, एक साथ कई यूज़र काम कर रहे होते हैं और मल्टीटास्किंग मतलब एक साथ कई सारे काम किए भी जा सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा, आप C T E T, U P T E T या शिक्षक भर्ती के कंप्लीट नोट्स के लिए आप मुझे इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। आपको वहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी, सैम्पल पेपर्स जो हैं कि किस तरीके से नोट्स तैयार किए गए हैं वो सब आपको वहाँ से प्राप्त हो जाएगा। आगे है, जो कंप्यूटर नेटवर्क में केंद्र का कार्य करता है उसे हम सर्वर कंप्यूटर कहते हैं। जो मेन कंप्यूटर होता है वो क्या होता है आपका सर्वर कंप्यूटर। इंटरनेट पे मुख्यतः वर्ल्ड वाइड वेब सेवा का प्रचलन होता है, डब्ल्यू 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 करके बोलते हो। चार्ल्स बैबेज के प्रथम मैकेनिकल कंप्यूटर को कैलकुलेटर कहा जाता था। ऐसे ही व्यक्तिगत रूप से प्रयोग में आने वाले जो कंप्यूटर्स होने हैं, होते हैं उन्हें हम पर्सनल कंप्यूटर्स या फिर माइक्रो कंप्यूटर्स कहते हैं। ये चीज़ें आपको बहुत अच्छी तरीके से ध्यान में रखनी है। आपके शिक्षक भर्ती के कंप्यूटर के कुछ क्वेश्चंस को लेकर के यहाँ पर मैं बात कर रहा था। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो आपका जल्दी ही आपको मिलेगा। मिलते हैं जल्दी ही आपसे। Thanks for watching.